एक दिन गौतम बुद्ध अपने शिष्यों के साथ एकदम शान्त बैठे हुए थे। उन्हें इस पकार बैठे हुए देखकर उनके शिष्य चिंतित हुए कि कहीं में अस्वस्त तो नहीं है। एक शिष्य ने उनसे पूछा कि आज वह मौन पर क्यों बैठे हैं। क्या शिष्यों से कोई गलती हो गई है। इसी बीच एक अन्य शिष्य ने पूछा कि क्या वह अस्वस्त हैं। पर बुद्ध मौन रहे। तभी कुछ दूर खड़ा व्यक्ति जो से चिलाया। आज मुझ मुझे सभा में बैठने की अनुमती क्यों नहीं दी गई है। आख बंद करके बुद्ध ध्यान मगन हो गए। वह वक्ति फिर चिलाया। मुझे प्रवेश की अनुमती क्यों नहीं मिली। इस बीच एक उदार शिष्य ने उसका पक्छ लेते हुए कहा। उसे सभा में आन बुद्ध उनके मन का भाव समझ गए और बोले हाँ वह अचूत है। इस पर कई शिष्य बोले कि हमारे धर्म में तो जात पात का कोई भेधी नहीं है। फिर वह अचूत कैसे हो गया। तब बुद्ध ने समझाया कि आज वह क्रोधित होकर आया है। क्रोध से जीवन की ए चूत होता है। इसलिए उसे कुछ समय एकांत में ही खड़े रहना चाहिए। रोधित शिष्य भी बुद्ध की बात सुन रहा था। पश्चाताप की अगनी में तब पर वह समझ चुका था कि अहिंसा ही महान करताव्य वह अपरमधर्म है। वह बुद्ध के चरणों में गिर पड़ा और कभी क्रोध ना करने की शपत ली। आशाई यह है कि क्रोध के कारण व्यक्ति अनर्थ कर बैठता है और बाद में उसे पस्चा चाप होता है। इसलिए हमें क्रोध नहीं करना चाहिए। असन मायने में कोथित व्यक्ति अचुत हो जाता है और उसे अकेला ही छोड़ देना चाहिए। क्रोध करने से तन, मन, धन, तिनों की हानी होती है। क्रोध से ज्यादा हानी खरक कोई और वस्तु नहीं है। बुद्ध ने कहा भी है क्रोध को पाले रखना गर्म कोईले को किसी और बर फेकने की नियत से पकड़े रहने के समान है। इसमें आ आप स्वैम ही जलते हैं।